हेलो फ्रेंड्स, तो आज अपन देखने वाले केमिस्ट्री की दो इंपॉर्टेंट रिएक्शन जो हमारे फिनॉल चैप्टर में से है। तो उसमें से हमारी एक रिएक्शन है Kolbe Reaction और इसी के साथ अपन आ देखेंगे हमारी reimer tiemann Reaction. ये दोनों बहुत ही सेम होती है, इनके जो रिएजेंट होते हैं उसमें सिर्फ एक ही डिफरेंस आता है। एक में अपन C O two carbon dioxide लेते हैं और एक में अपन क्लोरोफॉर्म लेते हैं सी एच सी एल थ्री। तो अपन देख लेते हैं इतने ये किसमें डिफरेंस है। तो अपनी जो पहले रिएक्शन आती है वो आती है Kolbe Reaction, तो जिसकी डेफिनेशन है when sodium salt of phenol, तो अपन क्या करेंगे, एक फिनॉल लेंगे is heated with C O two. तो इसमें अपन ने बोला एक में अपन सिर्फ सी जितना कितना डिफरेंस आता है, एक में अपन ने ना सी ओ टू लेंगे और एक में अपन लेंगे क्लोरोफॉर्म। तो अब अपन को इससे पता पड़ गया कि जो हमारी Kolbe Reaction है उसमें हमें क्या लेना है, उसमें हमारा आएगा carbon dioxide at 130 degree Celsius. तो इसको हम 130 डिग्री सेल्सियस को, तो अपन ने क्या लिया है, एक फिनॉल लिया जिसको अपन सोडियम सॉल्ट के साथ, सोडियम सॉल्ट हमारा क्या हो जाएगा एन ए ओ एच के साथ हीट करेंगे और किसकी प्रेजेंस में, यहाँ पे हमने ले लिया सी ओ टू, उसको हम हीट कर रहे हैं 130 डिग्री सेल्सियस में। इसके साथ हम एक एसिड भी मिलाएंगे क्योंकि हमारा जो बनने वाला प्रोडक्ट है वो एसिड फॉर्म में बनेगा। तो इस वो किस लिए बनेगा एसिड फॉर्म में, क्योंकि हम यहाँ पे एक रिएजेंट एच सी एल भी यूज़ करेंगे। तो इन तीन रिएजेंट के साथ अपन इसकी रिएक्शन करवाएंगे। तो इसमें Kolbe Reaction में हमको ये तीन याद रखना, N A O H, sodium carbon dioxide और हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो डेफिनेशन है when a sodium salt of phenol is heated with carbon dioxide at 130 degree Celsius, sodium, यहाँ पे दो बार हो गया है, सोडियम सैलिसिलेट is formed. इसको एक नाम और भी देते हैं, इसको हम बोलते हैं सैलिसिलिक एसिड। तो ये हमारी कैसी हो गई, एडिफिकेशन गिवन सैलिसिलिक एसिड। इसमें हम एडिशन करवा रहे हैं इसलिए ये हमारे, तो इसकी आ, हमारा बन जाएगा सैलिसिलिक एसिड। फिर इसकी अपन रिएक्शन देख लेते हैं। तो इसकी रिएक्शन कैसे होगी, अभी जैसे हमने बोला कि हम लेंगे फिनॉल, तो यहाँ पे हम लेंगे एक फिनॉल। तो हमारा फिनॉल कैसा होता है, बेंजीन, बेंजीन पे आता है हमारा ओ एच, ये हो गया हमारा फिनॉल। फिर अपन ने क्या बोला था कि पहले अपन लेंगे N A O H, sodium acid, तो ये हो गया हमारा एन ए ओ एच। फिर से, इस रिएक्शन के बाद हम इसकी रिएक्शन करवाएंगे सी ओ टू से। फिर उसके बाद हमारी जो थर्ड रिएक्शन होगी सी ओ टू से पास होने के बाद हम इसकी रिएक्शन करवाएंगे एच सी एल से। इन तीनों रिएक्शन के होने के बाद जो हमारा फाइनल बनने वाला प्रोडक्ट होगा वो हमने अभी क्या बोला, वो होगा हमारा सैलिसिलिक एसिड। तो हमारा सैलिसिलिक एसिड कैसा होता है, तो वो हमारा होता है बेंजीन रिंग पे ओ एच और उसके बाद उसी बेंजीन रिंग पे आ जाएगा हमारा C double bond C O O H. तो ये हो गया हमारा क्या हो गया, सैलिसिलिक एसिड। ये हमने क्या कर दिया, ये एक और कन्वर्जेशन में भी पूछा जाता है कि हमें फिनॉल से सैलिसिलिक एसिड बनाना है, तो उसी रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, Kolbe Reaction. फिर इसके बाद हमारी सेकेंड रिएक्शन आती है, वो है हमारी reimer tiemann Reaction. तो reimer tiemann Reaction क्या होती है, When phenol is treated with chloroform, तो इसमें हमने क्या बोला, उसमें इन दोनों में सिर्फ इतना डिफरेंस आएगा कि वहाँ पे हमने सी ओ टू लिया था, यहाँ पे हम उसकी रिएक्शन करवाएंगे क्लोरोफॉर्म की जगह। तो when phenol is treated with chloroform in the presence of aqueous sodium hydroxide at sixty degree, वहाँ पे हमने वन थर्टी डिग्री पे हीट किया था, यहाँ पे हम सिक्सटी डिग्री पे हीट करेंगे। ओ हाइड्रोक्सी बेंजल डिहाइड, इतना बड़े नाम लिखने की बजाय इसका एक नाम होता है, इसका नाम होता है सैली salicylic dehyde formed. The ortho isomer is major product. तो जो हमारा प्रोडक्ट बनेगा वो हमारा ऐसा बनेगा, यहाँ पे ओ एच आ जाएगा सैलिसिलिक सैलिकिल डिहाइड की कारण एल्डिहाइड, तो सी ओ सी एच ओ। तो ये हमारा अभी कहाँ आ रहा है, पैरा पे, तो ये ऑर्थो पे भी आ सकता है और जो यहाँ ऑर्थो पे आएगा वो हमारा होगा मेजर प्रोडक्ट। तो कितना डिफरेंस आया, तो ये जो हमारी रिएक्शन थी ये थी Kolbe Reaction. इस Kolbe Reaction में यहाँ पे हम ले रहे थे सी ओ टू, बस है ना, reimer tiemann में इतना डिफरेंस आएगा कि यहाँ पे अपन देख लेते हैं वापस रिएजेंट। तो ये हमने रिएक्शन करवाई, फर्स्ट में तो अपन सेम हम सोडियम सॉल्ट के साथ इसकी रिएक्शन करवाएंगे, बस सेकेंड में क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा हमारा chloroform C H C L three, यहाँ पे यहाँ पे अपन लिख दो क्लोरोफॉर्म, बस इतना डिफरेंस आएगा। और थर्ड में अपन सेम इसकी रिएक्शन करवाएंगे एच सी एल के साथ, तो फिर हमारा आ, जो प्रोडक्ट है उसमें क्या डिफरेंस आएगा, जहाँ पे अब हमारा यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड का ग्रुप बन रहा था वहीं पे अब हमारा क्या बन जाएगा, ये सब होगा हमारा सेम। ये हमारी आ गई बेंजीन रिंग फिनॉल के कारण ओ एच, और अब हमारा एल्डिहाइड ग्रुप ऐड हो रहा है, तो ये हो गया हमारा सी एच ओ, इसको हम क्या बोलेंगे, सैलिसिलिक डिहाइड। तो हम दोनों हमें इन दोनों रिएक्शन जो हमने देखी इसमें हमारा सिर्फ डिफरेंस क्या आया, हमको इतना याद रखना है कि जो हमारी थी कोल्बे उसमें हमको क्या करना है, सी ओ टू, सेकेंड नंबर पे सी ओ टू, और जो हमारी थी reimer tiemann उसमें हमें क्या करना है, chloroform C H C L three. बस इन दोनों का डिफरेंस आएगा। इससे हमारी जो फिनॉल चैप्टर की दो इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है वो कंप्लीट हो जाती है, Kolbe Reaction और Reimer tiemann Reaction. I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.